हमुरी नरम कलाई गड़े कंगना पिया कैसे डुलाउं रसके बिजिना कोई नई नवेली दुलन आई है और वो अपने पती से कह रही है कि मेरी कलाई इतनी नाजुक है और कंगना भी कंगन जो पहना वो गड़ रहा है तो रसके बिजिना यानि जो प्यार के बिजिना है और जो मुहबत का पंखा है वो कैसे जहलें और कजरा के भार मुरे नेना दुखत है हाँ कजरा के भार मुरे नेना नेना दुखत है हर गुईया नेना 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 कजरा के भार मुरे नेना दुखत है और खोले खुले ना खोले खुले ना दुणे ना पिया कैसे डुलाओं रसके बिजिना और नरम कलाई गड़े का गैना पिया कैसे डुलाओं रसके बिजिना और बेंदी के भार लिलार दुखत है जो बेंदी हमने लगा रखी है ये लिलार हमारा ये माथा जो है उससे दर्ड हो रहा है और बेंदी के भार मोरे लिलार दुखत है ओ घुंगट के भार जो घुंगट उसने उड़ रखा है उसके भार से वो पठ ही ली खुल पा रही है अरे घुंगट के भार खुले पठना पिया कैसे डुला उरस के विजना हा नरम कलाई गड़ कहना कि और सतन झाले के बहुत अबहर मोरे कर डड़ कते है और साड़ी भी यह पारम्परेशogen है कहते हैं सोने और सचांदी तारूं से साड़एं बनाई जाती से तो उसके बाहर से उसकी कमर में दुख रहा है कभी उसने शंगार नहीं किया कभी उसने सब नहीं पहना वड़ा तो उसको तकलीफ हो रही इतने सारा जेवर उसने पहन लिया है वाजकल की लड़के देखे चुटेटे टॉप और स्कर्ट और वो सब जीन्स डैमेज डेमेज जीन्स पहन के घुमती है अगर उनको आप 10 किलो की साड़ तो समाली नहीं पहेंगी तो वही हाल उसका भी हो रहा है अरे साड़ी के भार मोरी कमर दुखत है कमर दुखत मोरी कमर दुखत अरे महावर के भार जो महावर पैर में जो है बहुत सजा सजा कि ये आलता लगाया जाता है और आलता तो हर शुब काम में जो भी स्रियां ब्र करती हैं जो देवी की पूजा करती है तो वो सुहाग का एक सिम्मल है पर रहा है संकेतिक रूप से उसको पैरों में आलता लगाते हैं तो वो क्या गया रही है कि महावर से मेरे पैर में तकलिक हो रही है अरे साड़ी के भार मोरी कमर दुखत है कमर दुखत पिया कमर दुखत है महावर के भार उठें पगे ना महावर के भार से मेरे पैर उठ नहीं रहे है महावर और महावर के साथ उसमें वो बिच्वा भी पैना होगा पाइल भी पैना होगा तो इसलिए उसके पैर उठ नहीं रहे है महावर के भार उठे पगना पिया कैसे डुला हूं रसके बिजना हो मोरी नर्म कलाई गड़े कंगेना पिया कैसे डुलाओं रसे के बिजना हाँ पिया कैसे डुलाओं रसे के बिजना और ये परंपरिक गीत है अपने अवद में पुंदेल खंड में बहुत किसी समय प्रस्टित रहा होगा लेकिन अभी आपको नहीं मिलेगा मैंने बहुत इसको खोजा पहली लाइन मुझे पता थी तो मैंने बहुत खोजा बहुत खोजा तो मुझे कहीं से मिला ये गाना और इसलिए मैंने कहा कि आप लोग को सुनाए जाए